हर हर महादेव यह एक कवच बनाया है जी शुक्र का रत्न लगाया है औरिजिनल फायर उपर पूरे पीस में फुल फायर है जी चारो तरफ भी है बहुत अच्छा औरिजिनल और श्ट्रेली ने उपर लग बिना दाक का नीचे भी कहीं कहीं पायर की टच है चांदी में मुखी रुद्राक्ष लगाया है शनी देव का शुक्र के अतिमित्र है मंगल भी शनी और शुक्र की कुंडलियों में कारक होते हैं कहीं कहीं तो बहुत बढ़िया व्यवस्था बनी भी है यह कुम लगन का था यह 11 मुखी लगाया है असली नीपाल का चांदी में मोटे की चैन है बहुत प्यारी, हर हर महादेश, एक यह पाठ मुखी में गनेश मुखी है असली दाना है पांच मुखी में अब ये मिथुन लगन का था तो हमने इसको एक हरे रंग का तोतिया कलर के हरे रंग का हकीक का दाना लगाया है डाइमंड कटिंग में चांदी से तयार किया है इसको कुंडे में बहुत शांदार भगवान स्री घनेश का रुदराक्षय असली नेपाल का हर हर महादेव